पुरहनपुर जिले से 12 किलोमेटर दूर इस्तित ग्राम लोनी में किसान की बेटी का MBBS की पढ़ाई के लिए गौर्मेंट मेडिकल कॉलेज श्यूपुरी में सिलेक्शन हुआ है किसान निलेस महाजन खेती किसानी कर अपने बच्चों को सिक्षा दिला रहा है किसान की बड़ी बेटी जानवी महाजन BHMS फाइनल एयर कर रही है जिसकी प्रेणा से छोटी बेटी वेदिका महाजन ने भी डाक्टर बनने का सपना देखा और अब उसका MBBS की पढ़ाई के लिए सिलेक्शन हो गया है जिसको लेकर पुरे गाव में खुशी का माहौल देखने को मिल रहा है ग्रामिन बेटी का स्वागत सम्मान कर रहा है बेदिका ने नीट की एक्जाम फाइट की थी जिसमें उसका आल इंडिया रेंक में 59,740 रेंक रहा तो राज्य में 1043 रेंक मिला जिससे उसका मध्यपर्देश के सिवपूरी मेडिकल कॉलेज में सिलेक्शन हुआ है ग्रामिन अब गाव की पहली बेटी का गवर्मेंट कॉलेज में सिलेक्शन होने पर बधाई देने के लिए उनके घर पहुच रहे है किसान निलेश महाजन ने जानकरी देते हुए बताया कि बेटी वेदिका ने अच्छी पढ़ाई कर नीट एक्जाम फाइट किया अब MBBS की पढ़ाई के लिए सिलेक्शन हुआ है यदि हम प्राइवेट MBBS की पढ़ाई कराते तो करीफ 70 लाक रुपे का खर्च आता लेकिन अब सरकारी कॉलेज में एडमिसन मिलने पर मात्र 10 लाक रुपे में ही हमारी साड़े चार वर्ष की पढ़ाई पूरी होगी वेदिका ने डाक्टर बनने के पास समाज की सेवा करने की बात कही मेरा नाम वेदिका महाजन है और मैं लोनी गाउट की निवासी हूँ अभी आपका किस एक्जाम में आप पास आउट हुए कौन सा आपको कॉलेज मिला है मैंने एक्जाम नी 2023 वो एक्जाम दी थी और मुझे जो कॉलेज अलोट हुआ है वो गवर्मेंट कॉलेज है मेडिकल गवर्मेंट कॉलेज शियूपुरी का डॉक्टर बनने की प्रेणा कहां से मिल आप प्रेणा मुझे मेरी बड़ी बहन से मिली जो खुद एक डॉक्टर बन रही है वह और डॉक्टर बन के मुझे समाज की सेवा करनी है मैं लोनी गाव में रहता हूं में खिते किसानी करता हूं मेरी वेटी में अच्छी मेहनत करके जो नीट में मार्क्स लाए उसके बेस पर उसको गवर्मेंट कॉलेज मिला मिला है अलाट हुआ है उसके लिए मैं इसको इसके मेहनत जो की है उसके लिए बहुत बहुत उसको बदाई देता हूँ मेरे पूरे परिवार मेरे मित्र जो साथ ही लोग है सब को आनंद महिसुज हो रहा है अगर निजी कॉलेज भी मिलता तो गौर्मेंट फीज भरती में अधा भी में फीज भरती या पोस्ट मेट्रिक चात्रोती भी पर हमको गौर्मेंट कॉलेज मिला उसके लिए बहुत अच्छा लग रहा है प्राइवेट में कुछ न कुछ हमको ज्यादा ही पैसा खरचा करना अब बार्टाना